आप सबको मेरा नमस्ते। आ, ये सेशन में मैं आपको प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थ के बारे में बताने वाली हूँ। प्रसंस्कृत जो खाद्य है उसको जंक फ़ूड भी बोलते हैं, तो मैं जंक फ़ूड ही बताऊंगी। जंक फ़ूड से नाम से मैं संबोधित करूँगी। ये एक्चुअली बहुत प्रॉब्लम है ये ये जंक फ़ूड हमारे कल्चर में, ठीक है। आ, ये जो अस्वस्थ कारक जो खाना खाद्य पदार्थ बोलते हैं वो बहुत ही मतलब हमारे बच्चे, बड़े लोग, बूढ़े लोग, they we all love junk food. हम लोग को सबको बहुत अच्छा लगता है, you know चाट खाना या चलो कुछ कचरा खाया, मिठाई खाना, you know कुछ शरबत ले लिया, कुछ ना कुछ होता है और हम लोग बाहर चले जाते हैं। किसी का बर्थडे हुआ या किसी की शादी या कुछ भी हुआ तो बस हम लोग को बस खाने पे ही ध्यान रहता है, और वो भी खाना कैसा, ऐसा स्वास्थ्यकारक खाना नहीं, you know जंक फ़ूड उसको बोलते हैं एक्चुअली। तो वो जंक फ़ूड क्यों क्यों मतलब उसके बारे में मुझे आपको थोड़ा बताना था। ये जो जंक फ़ूड है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ये मैदा, शक्कर, ज़्यादा नमक और तेल से बना हुआ होता है, ठीक है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हम लोग ले लेते हैं कि मिठाई, तो हम लोग जो मिठाई, बहुत लोगों को मिठाई की ये पूरी बुरी लत होती है एक्चुअली मीठा खाने की। हम लोग बोलते हैं हमको चाय की लत है, चाय की लत है, चाय की लत नहीं है ये, ये शक्कर की लत है। तो ये जो शक्कर है वो जैसे हम लोग शक्कर वाला खाना खाते हैं, किसमें किसमें शक्कर है? आपके केक में शक्कर है, पेस्ट्रीज़ में शक्कर है, जो आप आ, आ, जो बिस्किट खाते हो, बच्चों को बिस्किट खिलाते हो उसमें शक्कर है, आ, जो सारी मिठाइयाँ आती है, बहुत सारी की चॉकलेट आती है, सारे में शक्कर है। शक्कर का तो मैं आपको क्या बताऊँ, मतलब इस उसका जो हमारे स्वास्थ्य स्वास्थ्य पे जो असर होता है वो बहुत ही बुरा असर है शक्कर का। तो उसमें फ्रुक्टोज़ करके जो मॉलिक्यूल है, फ्रुक्टोज़ डायरेक्टली हमारे जो कलेजी है उसमें जाके वो तुरंत ही लिवर को you know ग्लूको मतलब जो वो जो फ्रुक्टोज़ है वो कन्वर्ट होके चर्बी में जमा हो जाता है अपने कलेजे में। तो बिल्कुल हम लोग को जितना हो सके बच्चों को हम लोग को शक्कर वाला खाना कम खाना चाहिए। बच्चों को तो मैं ऐसे एडवाइस करती हूँ कि हफ़्ते में सिर्फ एक बार, जो कि रविवार को, कभी भी उसको इतवार को अगर थोड़ी शक्कर मतलब कुछ थोड़ी चॉकलेट चॉकलेट खानी है या बिस्किट थोड़ा सा लेना है तो हफ़्ते में एक बार चलता है, लेकिन हर रोज़ मैं शक्कर लेने के बिल्कुल मना करती हूँ। मैं खुद भी शक्कर बिल्कुल नहीं खाती हूँ, मिठाई भी नहीं खाती हूँ एक्चुअली। दूसरा जो है मैदा, तो मैदे की कौन सी कौन सी चीज़ है जो भी हम लोग ये you know मैदे की रोटी होती है, मैदा का, मैदे के बिस्किट्स जो हम लोग बिस्किट्स खाते हैं पूरे मैदे के बने हुए हैं you know तो समोसास है, बहुत सारा वो जो है you know वो सारे मैदे के बने होते हैं। हमारी जो केक है, जो केक बर्थडे में केक लाते हैं, वो के, केक पूरी मैदे की बनी होती है। तो हम लोग को मैदा वाला खाना भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि उसमें बिल्कुल जो पोषक तत्व होने चाहिए बिल्कुल पोषण तत्व है ही नहीं उसमें you know उसको हम लोग बोलते हैं एम्प्टी कैलोरीज, मतलब कैलोरीज ही देती है, उसमें कुछ पोषण तत्व नहीं होता है, सिर्फ एनर्जी देती है, ठीक है। और दूसरा प्रॉब्लम ये है कि जब भी हम एक ऐसा मैदा शक्कर ऐसे खाते हैं चीज़, तो हमारे बॉडी में जो इंसुलिन की मात्रा है वो बढ़ जाती है। और जैसे जैसे वो इंसुलिन बढ़ता है वैसे वैसे हम लोग को उसके जो कॉम्प्लिकेशंस है वो हम लोग को उसके चिन्ह हम लोग को फिर धीरे धीरे दिखाई देते हैं हमारे स्वास्थ्य में, ठीक है। आपको तो ये बहुत ध्यान में रखना है। आ, दूसरा जो है तला वाला, तला तला हुआ चीज़, अगर आप बाहर जब भी खाते हो, you know बटाटा वड़ा खाया या या बौंदा खाया या भजी खाई, वो जो तेल जो इस्तेमाल करते हैं वो लगभग सोया ऑयल या कॉर्न ऑयल या ऐसा कोई you know या तो कॉटन सीड ऑयल, ऐसे तेल जो इस्तेमाल करते हैं वो बहुत ओमेगा सिक्स की जो चर्बी है वो वो उसकी मात्रा उसमें बहुत ज़्यादा होती है। और दूसरा क्या होता है कि जब भी वो एक बार तलते हैं, वापस दूसरी बार वही तेल इस्तेमाल करते हैं, तीसरी बार भी वही तेल इस्तेमाल करते हैं, तो वो जो तेल जो सारा टाइम वो लोग जो रिसाइकिल करते हैं, वो रिसाइकिल से वो तेल में जो बुरी चर्बी है वो बढ़ जाती है, ठीक है। वैसे भी बुरी चर्बी तो है ही, लेकिन उसकी मात्रा जो होती है ट्रांस फैट हम लोग बोलते हैं, जैसे डालडा, तो वो वो डालडा में हाइड्रोजनेटेड फैट में कन्वर्ट हो जाती है, वो पूरा चेंज हो जाता है। तो आपको वो बाहर की तली हुई चीज़ बिल्कुल नहीं खानी है। अगर आपको घर में कुछ तला हुआ बनाना है, कभी चलो एक महीने में कुछ एक बार बना दिया, तो अगर आप घी में बनाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। घी में तलना बहुत इट्स इट्स बहुत इम्पोर्टेंट है।
दूसरा क्या है कि बहुत बच्चों को ऐसी आदत होती है चॉकलेट खाना, कोई आया बाहर से तो चॉकलेट दे दिया, आ, वो आपको बिल्कुल आ, उस पर कंट्रोल लाना है। आ, बच्चों को बता सकते हैं कि ये जो चॉकलेट आपको मिला है आप आ, कहीं जगह पे रख सकते हैं या फ्रिज में रख सकते हैं या तो कुछ अलमारी में रख सकते हैं और उसको बोलना है कि हर संडे को संडे उसको एक चॉकलेट मिलेगा। तो आपको वो बच्चे को साथ में लेके उसको सिखाना है, उसको बिल्कुल मना करेंगे कि नहीं खाना है नहीं खाना है तो तो बिल्कुल खाएगा। तो उसको बताना है कि खाना है तो ठीक है लेकिन हफ्ते में एक बार, you know, तो वो एक बार खाएगा तो क्या होगा कि उसकी लत नहीं रहेगी। अगर वो हर रोज़ बच्चा कुछ ना कुछ चॉकलेट खाता रहेगा तो हर रोज़ उसको याद आएगा अरे मुझे चॉकलेट नहीं मिला, चॉकलेट मिला क्योंकि शक्कर में, शक्कर एक लत है। जैसे हम लोग को सिगारेट की लत होती है, जैसे हमको तंबाकू की लत होती है, वैसे ही हम लोग को शक्कर की भी लत होती है। मैं आपको चाय और कॉफ़ी रोकने से मना नहीं करूँगी, लेकिन अगर शक्कर ना डालें या गुड़ ना डालें तो वो बेहतर रहेगा आपके सेहत के लिए, ठीक है। और दूसरे सारे हैं, बहुत सारे वो जो ड्रिंक्स होते हैं, कोक होता है, कोक होता है, पेप्सी होता है, you know all those सारे जो शरबत होते हैं, बिल्कुल रूह अफ़ज़ा या ऐसा सारे बहुत सारे शक्कर होते हैं, वो पूरा जंक फूड है, बिल्कुल जंक फूड है। वो बिल्कुल आपको आपके घर में लाना ही नहीं है, क्योंकि वो पूरा हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप जो बोलते हैं उसका बना होता है और वो डायरेक्टली कलेजी में जाके डैमेज करता है, कलेजी को डैमेज करता है। तो आपको वो बहुत में ध्यान में रखना है और बच्चों को भी आ, ऐसे you know फालतू चीज़ नहीं देनी है। आ, बहुत सारे जो किशोरी वय के लड़के आजकल, लड़के या लड़कियाँ, तो they drink something called energy drink, ठीक है। तो वो जो उसमें बहुत कैफ़ीन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, उसमें शक्कर की मात्रा बहुत ज़्यादा आती है। वो लोग क्या करते हैं जब एग्ज़ाम होती है तो वो एनर्जी ड्रिंक लेते हैं और वो सारा सारी रात पीते रहते हैं, क्योंकि वो फिर वो वो नींद उनको ना आए। तो वो भी आपको ज़रा ध्यान रखना है कि बच्चे ऐसा ऐसे फालतू चीज़ मतलब आप पीने मत दीजिए बच्चों को। दूसरे जो शरबत होते हैं, गोले होते हैं, बहुत सारा जो कलर वाले जो पदार्थ होते हैं, तो आपको वो भी बच्चों को नहीं देना है, क्योंकि उसमें प्रेजर्वेटिव्स बहुत है, कलर्स केमिकल्स बहुत होते हैं, तो बच्चों को बीमारी उससे बीमारी होने के चांस बहुत ज़्यादा है। और एक नया सा सी एन एन एस रिपोर्ट आया हुआ है हमारे भारत के भारत देश में, आ, उसमें हम लोगों ने देखा हुआ है कि लगभग तैंतीस टका बच्चे वैसे हैं जो पाँच से नौ साल की उम्र के बच्चे हैं जिसमें कलेजी में चर्बी की मात्रा ज़्यादा है। मतलब वो शक्कर खाने में शक्कर या या तो जो रिफाइंड स्टार्च बोलते हैं, you know, वो बहुत खाते हैं, मैदा या तो बहुत खाते हैं, गेहूँ चावल ज़्यादा खाने से भी ऐसा हो सकता है, शक्कर जंक फूड जो है you know, तो वो आपको बहुत ध्यान में रखना है। हमारे बच्चों को आगे जाके डायबिटीज़ ना हो, ब्लड प्रेशर ना हो, हार्ट अटैक ना होए, तो इसके लिए आपको आ, लेबल कैसे इस्तेमाल करना है, लेबल जो जब भी आप कुछ भी ले आपको देखना है लेबल पे क्या लिखा है, कितनी शक्कर डाली हुई है, कितना कार्बोहाइड्रेट है, कितना प्रोटीन है, कितना केमिकल्स डाला है, वो आपको सब आपको देखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आ, मेरा सेशन ख़त्म कर रही हूँ। आपको एक दो ट्यूटोरियल्स हैं यहाँ पे, एक तो जंक फ़ूड और आजकल जंक फ़ूड क्यों बढ़ गया है हमारे भारत में, तो उसके बारे में भी मैंने अच्छा, बहुत अच्छा हमारी टीम ने एक ट्यूटोरियल बनाया हुआ है। ओके, धन्यवाद।
जंक फ़ूड पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे जंक फ़ूड की सामग्री और जंक फ़ूड से शरीर में होने वाले नुकसान। किसी भी खाने को तीन कारकों के आधार पर जंक फ़ूड माना जा सकता है। पहले दो कारक हैं उनमें मिलने वाली चीज़ें और पकाने का तरीका। खाने में पोषक तत्व तीसरा महत्वपूर्ण कारक है। जंक फ़ूड में ज़्यादा मात्रा में शक्कर, नमक, रिफाइंड तेल और मैदा पाया जाता है। ज़्यादातर जंक फ़ूड को तलकर या सेक कर पकाया जाता है। ऐसे खाने में कई कृत्रिम रंग, स्वाद और परिरक्षक मिले होते हैं। ये खाने का स्वाद, सजावट और इसे इस्तेमाल करने की अवधि को बढ़ाने का काम करते हैं। जंक फ़ूड में कैलोरी ज़्यादा होती है। इन खानों में प्रोटीन, फाइबर, विटामिन और खनिज पदार्थ बहुत कम या बिल्कुल नहीं पाए जाते। आमतौर पर खाए जाने वाले जंक फ़ूड हैं तले हुए नमकीन स्नैक्स। ज़्यादातर फास्ट फ़ूड भी जंक फ़ूड होते हैं, जैसे pizza, burger, French fries, noodles, puff pastry, samosa वगैरह। कुछ पीने की चीज़ें भी जंक फ़ूड में माने जाते हैं, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स, फलों के रस और कृत्रिम रूप से स्वाद वाली पीने की चीज़ें। इसमें कैफीन वाली पीने की चीज़ें जैसे सोडा और ताकत बढ़ाने वाली चीज़ें शामिल हैं। मिठाइयाँ, ज़्यादा तली हुई मिठाइयाँ, जैम, जेली, चटनी, केचप भी जंक फ़ूड हैं। Biscuit, cake, chocolate, candy, ice cream भी इसके ही उदाहरण हैं। आइए अब जंक फ़ूड से हमारे शरीर में होने वाले नुकसान को समझते हैं। जंक फ़ूड में शक्कर ज़्यादा होने से ये हमारे खून में शक्कर का स्तर बढ़ा देता है। इसकी वजह से पैनक्रियाज हमारे खून में इंसुलिन छोड़ता है। इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो कोशिकाओं को खोलने का काम करता है। कोशिकाएँ खून से शक्कर लेती हैं हमें ऊर्जा देने के लिए।
ज़्यादा शक्कर शरीर में चर्बी बनकर जमा हो जाता है। ज़्यादा शक्कर वाले खाने को हमेशा खाते रहने से इंसुलिन प्रतिरोध हो सकता है। इंसुलिन प्रतिरोध के वक्त शरीर इंसुलिन को इस्तेमाल नहीं कर पाता और शक्कर हमारी कोशिकाओं द्वारा नहीं लिया जाता। इसकी वजह से इंसुलिन और खून में शुगर बढ़ जाती है। बढ़ा हुआ इंसुलिन दिमाग को भूख लगने का संकेत भेजता है और शरीर भूख न होने पर भी ज़्यादा खाना खाने लगता है और फिर इससे ज़्यादा खाने का सिलसिला शुरू हो जाता है। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। बिस्कुट या लड्डू खाते समय हम खुद को थोड़ा खाकर नहीं रोक पाते। हमारा इसे ज़्यादा से ज़्यादा खाने का मन करता है, इसीलिए हम एक ही बार में पूरा पैकेट या ज़्यादा लड्डू खा जाते हैं। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि दिमाग को भूख के संकेत भेजे जाते हैं। ब्लड प्रेशर पर भी शक्कर का असर होता है। खाने में ज़्यादा शक्कर और नमक से सोडियम का स्तर बढ़ जाता है। शक्कर हमारे शरीर में किडनी के ज़रिए सोडियम का सोखना बढ़ा देता है। इसकी वजह से सोडियम शरीर में ही रह जाता है और फिर इसके कारण ब्लड प्रेशर बढ़ता है और पानी शरीर में ही रहता है। उसकी वजह से हाथों और पैरों में सूजन दिखने लगती है। आइए आपको एक और उदाहरण से समझाते हैं। चिप्स खाने के बाद हमें आमतौर पर प्यास लगती है, क्योंकि नमकीन खाने से हमारे खून में सोडियम का स्तर बढ़ जाता है और तब दिमाग प्यास का संकेत भेजता है, जिससे हम ज़्यादा पानी पीते हैं। पानी पीने से शरीर में सोडियम का स्तर कम होता है, लेकिन जूस और कोल्ड ड्रिंक शरीर में शक्कर की मात्रा बढ़ा देते हैं, जिससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। शक्कर और नमक के अलावा ज़्यादातर जंक फ़ूड में मैदा होता है। ज़्यादातर गेहूँ का मैदा इस्तेमाल होता है। इस मैदे में फाइबर और ज़रूरी पोषक तत्व नहीं होते। हमारे शरीर में फाइबर का ज़रूरी काम होता है। ये धीरे धीरे पचता है और हमें लंबे समय तक पेट भरे रहने का एहसास कराता है। इसीलिए जब हम कम फाइबर वाला जंक फ़ूड खाते हैं तो यह जल्दी पच जाता है। हमारा पेट जल्दी खाली हो जाता है और हमें फिर से भूख लगने लगती है। फाइबर का एक और फ़ायदा है, आंत को स्वस्थ रखना।
हमारी आंत में अच्छे और हानिकारक दोनों तरह के बैक्टीरिया होते हैं। फाइबर अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा देता है, जिससे अच्छे पाचन और पोषक तत्वों के सोखने में मदद मिलती है। बाकी के फायदे हैं रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाना, स्वस्थ त्वचा और सूजन कम करना। फाइबर हमारे मल को पानी सोखने के लिए ज़रूरी होता है। यह मल को नरम और भारी बनाता है। इस तरह मल आसानी से आंत से निकल जाता है। क्योंकि जंक फ़ूड में फाइबर कम होता है, इसे लगातार खाने से कब्ज हो सकती है। जंक फ़ूड का दूसरा नुकसान है कि ये आंत से अच्छे बैक्टीरिया कम करता है। इससे सूजन बढ़ जाती है और कई तरह की बीमारियों का खतरा होता है। कुछ जंक फ़ूड में ज़्यादा रिफाइंड तेल जैसे ट्रांस फैट होता है। केक, बिस्कुट, बेकरी का सामान, नकली मक्खन, वनस्पति सब में ट्रांस फैट होता है। ट्रांस फैट बुरे कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ा देता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। कोलेस्ट्रॉल हमारे शरीर में पाए जाने वाला एक तरह की चर्बी है। अच्छा कोलेस्ट्रॉल दिमाग, त्वचा और दिल के बेहतर काम करने में मदद करता है, लेकिन बुरे कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। ज़्यादातर तले हुए जंक फ़ूड को ओमेगा सिक्स फैट वाले तेलों से तैयार किया जाता है, जैसे सूरजमुखी का तेल, कुसुम का तेल और सोयाबीन का तेल। इसमें मक्का का तेल और बिनौले का तेल भी शामिल हैं। इन तेलों में शामिल ओमेगा सिक्स हमारे शरीर में बुरे कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ा देता है। बढ़ा हुआ बुरा कोलेस्ट्रॉल हमारे रक्त वाहिकाओं की सतह पर जम जाता है। ज़रूरत से ज़्यादा फैटी एसिड ओमेगा सिक्स हमारे शरीर में सूजन बढ़ाता है। इससे शरीर में इंसुलिन प्रतिरोध और दिल की बीमारियाँ होती हैं। ज़्यादा जंक फ़ूड खाने से कई नुकसान होते हैं। मोटापा, बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ सबसे आम बीमारियाँ हैं। जंक फ़ूड शरीर में दिल की बीमारियाँ और हानिकारक कोलेस्ट्रॉल का खतरा पैदा करते हैं। नींद में परेशानी या अंडाशय में गांठ भी बन सकती है। बहुत ज़्यादा जंक फ़ूड खाने से पेट खराब हो सकता है। इससे जी मचलना, उल्टी और भूख भी कम हो सकती है।
जंक फ़ूड के और नुकसान दांतों की कमज़ोरी, एलर्जी और कैंसर हैं। जंक फ़ूड में हमारे शरीर को स्वस्थ रखने वाले पोषक तत्वों की कमी होती है, इसीलिए ज़्यादा जंक फ़ूड खाने से हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर हो सकती है, जिसके कारण हम अक्सर थकावट या कमज़ोरी महसूस करते हैं। आमतौर पर जंक फ़ूड से होने वाले नुकसान के बारे में हमें नहीं पता होता, इसीलिए बिना सोचे हम उन्हें लगातार ज़्यादा मात्रा में खाते रहते हैं। हमें स्वस्थ रहने के लिए खाने को चुनते समय ध्यान देना चाहिए। इसी के साथ यह ट्यूटोरियल समाप्त होता है। यह स्क्रिप्ट विनय कुमार द्वारा अनुवादित है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। जंक फ़ूड ज़्यादा खाने के कारणों पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे ज़्यादा जंक फ़ूड खाने के कारक और अपने खाने में से जंक फ़ूड हटाने के तरीके। जंक फ़ूड में ज़्यादा मात्रा में चीनी, नमक, रिफाइंड फैट और रिफाइंड आटा होता है। जंक फ़ूड खाने से होने वाले हानिकारक असर के बारे में अन्य ट्यूटोरियल में बताया गया है। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट देखें। आइए समझते हैं कि ज़्यादा जंक फ़ूड खाने के क्या कारक हैं। इन दिनों जंक फ़ूड आसानी से खरीदने को मिलता है। ये आसपास की दुकानों में, स्कूल की कैंटीन में, ठेलों पर और होटलों में भी मिल जाता है। आइए अब समझते हैं ज़्यादा जंक फ़ूड खाने के दूसरे कारक। कभी-कभी माएँ नौकरी और घर के कामों में व्यस्त होती हैं, इसीलिए उन्हें अपने बच्चों के लिए घर पर पौष्टिक खाना बनाने का समय नहीं मिल पाता और वो घर पर बने खाने के बजाय बच्चों को बाहर से खाना खरीदने के लिए पैसे दे देती हैं। बच्चे उन पैसों से चॉकलेट, आइसक्रीम और चिप्स खरीद लेते हैं। जंक फ़ूड अक्सर पौष्टिक खाने की तुलना में सस्ता मिलता है। जैसे एक प्लेट रोटी, दाल और सब्जी की कीमत थोड़ी ज़्यादा होती है। इसीलिए लोग कुछ सस्ती चीज़ें जैसे समोसा, चिप्स और बिस्कुट खरीद लेते हैं। कभी-कभी माता-पिता बच्चों की पसंद नापसंद को अनदेखा कर देते हैं। बच्चे कई बार रोज़ बनने वाले घर के खाने से ऊब जाते हैं। घर पर अलग-अलग किस्म के खाने ना मिलने की वजह से वे जंक फ़ूड खाना पसंद करते हैं और जंक फ़ूड बच्चों को स्वादिष्ट लगते हैं। ज़्यादा मीठा जंक फ़ूड खाने से दिमाग में से डोपामाइन जैसे रसायन निकलते हैं। जब डोपामाइन ज़्यादा निकलता है तब हमें खुशी और आराम का एहसास होता है।
इसीलिए हमें जंक फ़ूड खाने की लत लग जाती है और हमें इसे ज़्यादा से ज़्यादा खाने की इच्छा होती है। जंक फ़ूड खाकर हमें आराम का एहसास मिलता है। ऐसा तनाव के दौरान उदासी, अकेलापन और चिंता में ज़्यादा होता है। विज्ञापन भी एक कारक है जिसकी वजह से हमारा जंक फ़ूड खाने का मन करता है। जंक फ़ूड के विज्ञापन बहुत लुभाते हैं और भटकाते हैं। इनसे बच्चे और किशोरावस्था के लोग आसानी से प्रभावित हो जाते हैं। दोस्तों का भी हमारे खाने की पसंद पर असर होता है। जैसे कि एक विद्यार्थी स्कूल में रोटी और सब्ज़ी लाती है, पर अगर उसके दोस्त जंक फ़ूड लाएँगे तो उस विद्यार्थी का भी वही लाने का मन करेगा। यह दिखाता है कि हमारी खाने की आदतों पर हमारे आसपास के लोगों का असर होता है। अब जंक फ़ूड को ना खाने की बात करते हैं। माता-पिता को समझना चाहिए कि बच्चे जो देखते हैं वही सीखते हैं। अगर बच्चे माता-पिता को पौष्टिक खाना खाते देखेंगे तो वे भी पौष्टिक खाना खाने को प्रेरित होंगे। माता-पिता को अपने बच्चों के लिए एक अच्छा आदर्श बनना चाहिए। हमेशा याद रखें, बच्चों को इनाम के रूप में जंक फ़ूड नहीं देना चाहिए। माता-पिता अक्सर बच्चों को इनाम के तौर पर जंक फ़ूड दे देते हैं, जैसे स्कूल का काम खत्म करने के लिए और परीक्षा में अच्छे नंबर पाने के लिए। इससे बच्चों को ये लगता है कि जंक फ़ूड खाना ठीक है। और बच्चे जैसे-जैसे बड़े होते हैं, जंक फ़ूड खाना उनकी आदत बन जाता है। इसीलिए हमें बच्चों को इनाम के रूप में जंक फ़ूड नहीं देना चाहिए। खाना खाते हुए कभी भी टीवी या मोबाइल नहीं देखना चाहिए। टीवी देखते समय हमारा ध्यान खाने पर नहीं होता, इसीलिए हमारा खाना खाकर भी मन नहीं भरता और फिर हम ज़्यादा खाते हैं। इसके साथ-साथ माओ को बच्चों के लिए अलग-अलग तरह के खाने बनाने चाहिए। इससे बच्चों के रोज़ के खाने को मज़ेदार बना सकते हैं। अलग-अलग रंग और पोषक तत्वों वाले खाने बनाने चाहिए। अलग-अलग खाद्य समूहों के सामग्री से खाना बनाएँ। मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ। सादे चावल में दाल, सब्जी और अंडे मिलाकर उसे स्वादिष्ट बनाया जा सकता है। इस तरह से बच्चे घर का खाना खाने के लिए उत्साहित रहेंगे।
खाना बनाने से पहले बच्चों की पसंद नापसंद का ख्याल रखना चाहिए। अगर बच्चे कोई एक चीज़ पसंद नहीं करते हों तो उसे दूसरे खाने में डालकर खिला सकते हैं। जैसे कुछ बच्चे सब्जियां खाने को मना करते हैं तो सब्जियों को पराठा, चीला या कटलेट में डालकर खिला सकते हैं। सब्जियों को काटकर या प्यूरी बनाकर सूप की तरह दे सकते हैं। जंक फ़ूड के बजाय पौष्टिक खाना ही चुनें। वड़ा पाव, समोसा और बिस्कुट के पैकेट की कीमत पाँच से दस रुपये होती है, पर उसी पैसे से हम दो अंडे या एक गिलास दूध खरीद सकते हैं। बच्चों के दूध में स्वाद बढ़ाने के लिए बाजार में मिलने वाले पाउडर ना डालें। उसके बजाय आप दूध में हल्दी या दाने और बीजों का पाउडर मिलाएं। केचप और सॉस के बजाय आप दाने और बीजों से बनी चटनी खिलाएं। चिप्स और तले हुए चिवड़े के बजाय आप भुनी हुई मूंगफली या चना खिलाएं। हरा चना, काला चना और मक्के को उबालकर भी खा सकते हैं। रिफाइंड आटे से बनी पूड़ियाँ ना खाएं। बजाय इसके अनाज, ज्वार और बाजरा से बनी चपाती या पराठा खाएं। बुरे फैट जैसे कि रिफाइंड तेल की जगह अच्छे फैट वाले तेल का इस्तेमाल करें। अच्छे फैट वाले तेल के उदाहरण हैं नारियल का तेल, शुद्ध देसी घी और मक्खन। दाने, बीज, अंडा और मछली में भी अच्छा फैट होता है। कोल्ड ड्रिंक और रस ना पिएं। इसके बजाय पानी, नींबू पानी, नारियल पानी, छाछ और दूध पी सकते हैं। बच्चों को रस पीने के बजाय मौसम के हिसाब से मिलने वाले फल खाने के लिए उत्साहित करें। फलों का रस या पीने की मीठी चीज़ें दो साल से छोटे बच्चों को ना पिलाएं और दो साल के बच्चों को चाय और कॉफ़ी भी ना दें। पाँच से नौ साल के बच्चों को आधा कप या 100 मिलीलीटर चाय या कॉफ़ी दे सकते हैं और किशोरों को एक कप या 200 मिलीलीटर दे सकते हैं। पाँच साल तक के बच्चों को चाय और कॉफ़ी नहीं देनी चाहिए। बच्चों और किशोरों को एनर्जी मिलने वाला मीठा पानी और सोडा बिल्कुल ना दें। जंक फ़ूड सप्ताह में सिर्फ एक ही बार खाएं।
सही सामग्री से बना घर का खाना बाहर के जंक फ़ूड से ज़्यादा स्वास्थ्य बढ़ाता है। हमेशा याद रखें, आदत बनाने में समय लगता है। इसीलिए बच्चों को छोटी उम्र में ही पौष्टिक खाना खाने की आदत डालनी चाहिए। इसी के साथ यह ट्यूटोरियल समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।